जय हिंद दोस्तों, मैं Manik Nayak आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पे welcome करता हूं। आज हम लोग BPSC 70 PRELIMS के रिगार्डिंग हम लोग eduteria के 7500 सीरीज का सेट नंबर 1 को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और चलिए हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। यहाँ पे देखिए eduteria का 7500 बुक है जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो चलिए इसके क्वेश्चन को यहाँ पे देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के संस्थापक इनमें से कौन थे? तो ये थे आपके बी आर अंबेडकर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्होंने आपकी कौन सा बुक लिखा है, मूक नायक इन, इनका जो है लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट है, वर्ष 1920 के खिलाफत कमेटी के सभा जिसमें गांधी से गांधी से असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया गया था, वह सभा किस शहर में हुई थी? तो वह सभा कहाँ हुई थी? तो ये हुआ था आपका इलाहाबाद में हुआ था। वर्ष 1920 के खिलाफत कमेटी की सभा जिसमें गांधी से असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया गया था, वह सभा इलाहाबाद में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति होम रूल लीग की स्थापना में शामिल नहीं था? इनमें से कौन सा जो है होम रूल लीग में आपका स्थापना में नहीं शामिल था? तो ये तिलक थे, एनी बेसेंट थे और अय्यर थे, लेकिन आपके ऑलकॉट नहीं थे। ये आपके फाउंडर थे किसके? ए एस ऑलकॉट किसके फाउंडर थे? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी के फाउंडर थे। नोआखाली घटना के समय महात्मा गांधी के निजी सचिव कौन थे? तो नोआखाली के समय जो है कहाँ थे? ये थे आपके प्यारे लाल, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप मेरे को कमेंट बताइएगा कि नोआखाली कहाँ पे है। नोआखाली जो ये, ये शहर का नाम है वो कहाँ पे है, ये मैंने घटना चक्र सीरीज में आपको पढ़ा होगा, आप लोग पढ़े होंगे। तो यहाँ पर नोआखाली, नोआखाली घटना के समय में महात्मा गांधी के निजी सचिव कौन थे? तो प्यारे लाल थे। नेक्स्ट है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया था। तो किसे महत्व दिया था? तो ये थे आपके रचनात्मक कार्यों को, रचनात्मक कार्यों को उन्होंने महत्व दिया था। नेक्स्ट है, बंकिम चंद्र चटर्जी की इनमें से कौन सी रचना नहीं है पूछ रहा है, तो इनमें से कौन सी रचना नहीं है? तो ये है आपका दुर्गेश नंदिनी है, आनंद मठ है और देवी चौधरानी है, लेकिन आपका पोस्ट मास्टर नहीं है। नेक्स्ट है, वर्ष 1911 में सामाजिक कार्यकर्ता ने ब्रिटिश विधान परिषद के समक्ष निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव रखा था। तो किसने रखा था ये? तो ये रखे थे आपके गोपाल कृष्ण गोखले ने रखा था। किसने रखा था? गोपाल कृष्ण गोखले ने। याद रखना है, वर्ष 1911 में किस सामाजिक कार्यकर्ता ने ब्रिटिश विधान परिषद के समक्ष निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव रखा था? गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दक्षिण भारत में विजय प्राप्त करने वाला पहला शासक कौन था? तो पहला शासक जो थे ये थे आपके अलाउद्दीन खिलजी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से दक्षिण भारत में विजय प्राप्त करने वाला पहला शासक था अलाउद्दीन खिलजी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसने मार्केट, मार्केट कंट्रोल सिस्टम अपनाया था। इसका जो सेना नायक था आपका मलिक कफूर था और इसने जो है आपका कौन सा सेकंड अलेक्जेंडर की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति रंपा विद्रोह से संबंधित है? तो रंपा विद्रोह का संबंधित कौन सा होंगे इनमें से? तो यह भी अल्लूरी सीताराम राजू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो रंपा विद्रोह हो जाएगा आपको कौन सा? अल्लूरी सीताराम राजू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसमें से बिरसा मुंडा हो जाएंगे आपके मुंडा रिवॉल्ट के, और मंगल पांडे जो है चौंतीसवें नेटिव इन्फेंट्री के लीडर थे।
पागल पंथ की स्थापना किसने की थी? पागल पंथ की स्थापना जो है किसने किया था? ये जो किए थे स्थापना, ये कराम शाह ने किया था। पागल पंथ की स्थापना कराम शाह ने किया था। नेक्स्ट है, पानीपत के युद्ध में बाबर के जीतने का मुख्य कारण क्या था? तो पानीपत के युद्ध में बाबर के जीतने का मुख्य कारण जो था उसके आपका तुगलमा पद्धति, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उसका तुगलमा पद्धति की वजह से उसने, उसका मुख्य कारण था कि वह जीत चुका था। नेक्स्ट है, याद रखना है, मध्यकाल में जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो शर्की राजवंश की स्थापना किसने किया था? तो ये किए थे मलिक उल सर्क ने। तो मध्यकाल में जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की स्थापना किसने किया था? तो ये है आपका मलिक उल सर्क ने किया था। नेक्स्ट है, अधिक संख्या में दफनाए गए बच्चों के समाधान कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ये जो मिला है आपका जोरवे संस्कृति से मिला है। तो अधिक संख्या में दफनाए गए बच्चों के समाधान प्राप्त हुए हैं कहाँ से? तो ये मिला है आपका जोरवे संस्कृति से मिला है। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? तो भागवत संप्रदाय के विकास में किसका, किसका योगदान सबसे अधिक था? तो ये था आपका गुप्त का, गुप्त वंश का था। नेक्स्ट है, धामेक स्तूप कहाँ पे है? तो धामेक स्तूप जो है आपका सारनाथ में है। धामेक स्तूप कहाँ पे है? सारनाथ में हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? तो खलीफा के बातों को इनकार किया था किसने? तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। तो खलीफा के अधिकार को मान, मानने से इनकार किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट है, यूरोप को उत्तरी अमेरिका से कौन सा सागर या महासागर अलग करता है? तो ये कौन अलग करता है? तो आपका नॉर्थ अटलांटिक ओशन अलग करता है। तो यूरोप को उत्तरी अमेरिका से कौन सा सागर या महासागर अलग करता है? तो उत्तरी अटलांटिक महासागर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिवालिक शैल समुद्र के दक्षिण में भाबर क्षेत्र उदाहरण है किस टाइप का? तो भाबर क्षेत्र जो उदाहरण होगा वो किस चीज़ का उदाहरण है? तो ये आपका गिरिपद स्थिति का हो जाएगा। तो शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में भाबर उदाहरण है गिरिपद स्थिति का, स्थिति का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा सौर परिवार से संबंधित नहीं है? तो कौन सा सौर परिवार से संबंधित नहीं है? तो निहारिका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी क्षुद्र है, क्षुद्र ग्रह है, ग्रह है, धूमकेतु है, बाकी निहारिका नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे मिलान करना है, आर्टिकल 26 कौन सा हो जाएगा? तो मिलान में हो जाएगा आर्टिकल 40 जो हो गया आपको सिंपल हो जाएगा, ग्राम पंचायत का गठन हो जाएगा। आर्टिकल 26 239 किसका हो जाएगा? तो 239 आपका संघ शासित के, के क्षेत्रों का प्रशासन हो जाएगा। आर्टिकल 98 क्या हो जाएगा? तो संसद सचिवालय हो जाएगा 98 में, और 26 हो जाएगा धार्मिक, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता हो जाएगा। तो आप आसानी से मिला सकते हैं। तो इसका आंसर जो है 20 का क्या हो जाएगा? 20 का हमारा ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 21 देखेंगे, निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस एक क्षेत्र में राज्य सरकार का स्थानीय इकाइयों पर नियंत्रण नहीं होता है? तो किस पे नियंत्रण नहीं होता है? तो नागरिकों की शिकायतों पे नियंत्रण नहीं होता है, बाकी आर्थिक मामले पर नियंत्रण कर सकता है, कार्मिक मामले में भी करता है और विधि निर्माण में भी होता है, लेकिन नागरिकों की शिकायतों के राज्य सरकार का स्थानीय इकाइयों पर नियंत्रण नहीं होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है गलत है? तो यहाँ पे जो है आपका देख लीजिए, निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है यहाँ पे गलत कथन है।
तो यहाँ पे जो है पहला पहला ऑप्शन है मौलिक अधिकार पर संविधान का भाग थ्री यूएसए के बिल ऑफ राइट्स पर आधारित है, तो ये आपका जो हो जाएगा आपका सही हो जाएगा, ये आपका जो है सही हो जाएगा। ये अगर सही है तो हमारा कौन सा गलत हो जाएगा, तो ए हमारा सही है, तो ए तो यहाँ किसी ऑप्शन में है। संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद 21 में मृत्यु का अधिकार मूलभूत अधिकार है, तो ये जो है आपका यहाँ पे गलत दे रखा है। भारतीय संविधान एक पूर्ण संघीय संविधान है, तो पूर्ण संघीय पूर्ण तो कोई चीज़ होता नहीं है। भारतीय संविधान संविधान के अनुसार मूलभूत अधिकारों को हटाया जा सकता है, तो मूलभूत अधिकारों को नहीं हटा सकते हैं, तो कौन सा गलत हो जाएगा, तो हमारा केवल बी सी डी आपका गलत हो जाएगा, बी सी डी हो जाएगा गलत। नेक्स्ट है, वर्ष 2011 में भारत भारत के संविधान में होने वाले संतानवे संशोधन का संबंध किस किससे था, ये था आपका सहकारी समितियों के गठन व संचालन से हो जाएगा, तेईस का बी हो जाएगा। तो ये आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी से संबंधित है संतानवेवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट है, भारत के संसद द्वारा पंचायत प्रावधान अनुसूचित क्षेत्र तक विस्तार का कानून कब पारित किया गया था, यानी इसको सिंपल सा है पेसा एक्ट, इसको क्या कहते हैं, पेसा एक्ट कब आया था, उन्नीस सौ छियानवे में आया था। तो पेसा एक्ट कब आया था, उन्नीस सौ छियानवे, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका व्यक्तिगत प्रायोजक आय यानी पीडीआई क्या है, पीडीआई क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान माइनस गैर कर भुगतान, इसका इसका फॉर्मूला हो जाएगा। आप इसको याद कर लीजिएगा, लिख लेना है बस इसको सिंपली और इसको देखते रहना है। नेक्स्ट है, शरीर के संपव संपर्क में स्प्रिंट डंडी अनुभूति देती है किसकी, क्योंकि यह क्या है, ये जो है आपका क्या है, आपका अत्यंत वाष्पशील है। शरीर के संपर्क में स्पिरिट जो है, स्पिरिट है यहाँ पे, स्पिरिट जो है ठंडा अनुभूति देता है क्योंकि ये क्या होता है, अधिक अत्यंत वाष्प वाष्प वाष्पशील होता है, एवोपरेट एवोपरेशन जल्दी हो जाता है। नेक्स्ट है, जब जल जलवाष्प में परिवर्तित होता है तब क्या होता है, तब जो होता है आपका वातावरण उष्मा स्रोत से उष्मा जल में प्रवाहित होती है। तो जब जल जो है जलवाष्प में परिवर्तित होता है तो वातावरण उष्मा स्रोत से उष्मा जल में प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है, हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का कितना परसेंट लेता है, तो याद करना है हमेशा कि ये जो है सिर्फ एक परसेंट लेता है, उसके बाद जो है टेन परसेंट रूल काम आता है, ठीक है। तो यानी जब पेड़ पौधा लेगा, जब पेड़ सॉरी यहाँ पे जब पेड़ पौधा जब लेगा ये सूर्य से एक परसेंट लेगा, इसके बाद जो है ये टेन परसेंट टेन परसेंट जो है हर ट्रॉफिक लेवल में चेंज होते जाता है, तो बस टेन परसेंट मिलता है, लेकिन जो पेड़ पौधा लेता है वो एक परसेंट लेता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कूट है, यहाँ पे देखना है, बताना है इसके यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे देखिए इसका जो है ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ऑप्शन आर्सेनिक क्या हो जाएगा, फेफड़े का कैंसर करता है आर्सेनिक। कैडमियम जो आपका हड्डियों में कमजोरी लाता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है आपका ये जो हो जाएगा आपका श्वसन संबंधी समस्या है। और बेरियम जो आपका मस्तिष्क का सूजन है और नहीं आता है, देखिए ये नहीं आता है तो आप इसको क्या कर लीजिएगा, सिंपली लिख लीजिएगा ताकि आपको आगे याद रहे। नेक्स्ट है, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में एसिटिक अम्ल तथा एथिल अल्कोहल के मध्य होने वाली अभिक्रिया क्या कहलाती है? तो ये अभिक्रिया होती है आपकी एस्टीकरण होती हो जाएगा। तो सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में एस्टिक अम्ल, एसिटिक एसिड तथा एथाइल अल्कोहल के मध्य होने वाली अभिक्रिया क्या कहलाती है? तो एस्टरीकरण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्रेफाइट में परतों को परतों को एक दूसरे से मिलाकर रखा जाता है। तो ग्रेफाइट को परतों को एक दूसरे से मिलाकर रखा जाता है किस वजह से? यहाँ पे वंडर वाल्स बलों के द्वारा, वंडर वाल्स बलों के द्वारा इसको एक दूसरे पे रखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक यातायात संचालित नगरों की नगरों में भूरी वायु बनने से संबंधित है? तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पे? तो ये हो जाएगा आपका सल्फर डाइऑक्साइड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक यातायात संचालित नगरों में भूरी वायु बनने से संबंधित है? तो सल्फर डाइऑक्साइड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस प्रकार के ऊतक से मनुष्यों में ग्रंथि का निर्माण होता है? तो ग्रंथि का निर्माण होता है उपकला ऊतक से। तो किस प्रकार के ऊतक से मनुष्य में ग्रंथि का निर्माण होता है? तो उपकला ऊतक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के लार में उपस्थित एक घातक लाइजो लाइजोजाइम किस रूप में कार्यरत करता है? तो ये करता है आपको प्रतिजीवाणु कारक। तो मनुष्य के लार में उपस्थित जो होता है क्या होता है? लाइजोजाइम होता है, जो कि आपका प्रतिजीवाणु कारक होता है। पौधों में रंध्रों का खुलना, पौधों में रंध्रों का खुलना एवं बंद होना किस पर निर्भर करता है? तो ये किस पर निर्भर करेगा? तो ये करता है आपका स्फीति दाब से। तो पौधों में रंध्रों का खुलना एवं बंद होना किस पर डिपेंड करता है? तो स्फीति दाब इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन फूल का एक अंश है? तो कौन सा फूल का एक भाग होता है, इनमें से बताना है आपको। तो ये हो जाएगा स्त्री केसर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि एक फूल का अंश है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यहाँ पे देखना है सफ़ेद फास्फोरस, व्हाइट फास्फोरस के संबंध में निम्नलिखित में कथनों पर विचार करना है। तो चलिए, यह एक विषैला पदार्थ है, यह एक ऐसा है विषैला पदार्थ है जिसका उपयोग रासायनिक हथियार के रूप में किया जा सकता है। तो जा सकता है, तो सही बात है, कैन बी। यह अत्यधिक ज्वलनशील है और हवा के संपर्क में आने पर यह प्रज्वलित हो जाता है। तो दोनों ही स्टेटमेंट क्या है आपका, ये सही है, दोनों ही स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सामान्य ठंड में निम्नलिखित में से कौन सा नासिक नासिका संकुलन यानी कंजेशन के लिए उत्तरदायी होता है? तो कंजेशन के लिए कौन उत्तरदायी होता है? तो आपका हिस्ट में हिस्टामिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सामान्य ठंड में निम्नलिखित में से कौन सा नासिक नासिका संकुलन कंजेशन के लिए उत्तरदायी होता है? तो हिस्ट्रे हिस्टामिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। केंद्रक कला का निर्माण किस कोशिकांग द्वारा किया जाता है? तो ये किस कोशिकांग के द्वारा होता है? तो आपका अंतर्द्रव्य जालिका में होता है। केंद्रक कला का निर्माण किस कोशिकांग द्वारा होता है? तो अंतर्द्रव्य जालिका में होता है। नेक्स्ट है लसिका एवं रुधिर किस उत्तक का उदाहरण है? तो ये जो उदाहरण है आपका संवहनीय उत्तक का। तो लसिका एवं रुधिर जो है किस उत्तक का उदाहरण है? तो संवहनीय उत्तक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में खुला बाजार परिचालन किससे किससे निर्दिष्ट करता है? तो ये जो निर्दिष्ट करता है ये आपका आरबीआई द्वारा सरकार प्रतिभूतियों के क्रय और विक्रय में, यानी जो है trading in security, trading in security होता है उसको हम ओपन मार्केट ऑपरेशन कहते हैं, जिसको खुला बाजार परिचालन भी कहते हैं। तो ये हो जाएगा आपका कौन सा? Trading in security, government security में अगर ट्रेड करेगा तो आपका ओपन मार्केट ऑपरेशन हो जाएगा, ओएमओ कहते हैं इसको। पूंजी खाता परिवर्तनीयता पर की सिफारिश निम्नलिखित में से किस समिति ने की थी? तो ये किस समिति ने किया था? तो ये किया था आपका तारापोर समिति ने किया था। आप मेरे को बताएंगे तारापोर समिति का गठन कब हुआ था, ठीक है। इन तीन जितने भी समिति आप इसके बारे में देखेंगे। नरसिम्हा समिति बैंकिंग रिफॉर्म से था, कब था आप मेरे को बताएंगे। रंगराजन समिति 2013 का था, आप मेरे को बताएंगे किसके लिए था। और आबिद हुसैन कमेटी एमएसएमई के लिए था, कब था आप मेरे को डेट बताएंगे, ठीक है। पूंजी खाता परिवर्तनीय का सिफारिश, सिफारिश निम्नलिखित में किसने किया था? तारापुर कमेटी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन था? तो ये कौन थे? तो ये थे आपके एच एच बैरेज, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाले थे आपके एच एच बैराज हो जाएंगे। नेक्स्ट है, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा पारिस्थितिकी उष्ण स्थल माना जाता है? तो ये जो माना जाता है आपका पश्चिमी घाट मानते हैं, इसको बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के रूप में भी जाना जाता है। तो पारिस्थितिकी उष्ण स्थल माना जाता है पश्चिमी घाट को। नेक्स्ट है, विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व संगीत दिवस जो मनाते हैं 21 जून को मनाया जाता है। विश्व संगीत दिवस 21 जून को मनाया जाता है, याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत का पहला राष्ट्रीय सामुदायिक पार्क कहाँ पे स्थित है? तो ये जो है पहला राष्ट्रीय सामुदायिक पार्क जो है आपका कच्छ में स्थित है। भारत का पहला राष्ट्रीय सामुदायिक पार्क कहाँ पे स्थित है? तो कच्छ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जीवा जीव नहीं बल्कि मन है? तो ये कहा था महात्मा गांधी ने। तो निम्नलिखित में से किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जीवा नहीं बल्कि मन है? तो महात्मा गांधी ने कहा था। The socialist नामक समाचार पत्र का प्रकाशन सबसे पहले किसने किया था? तो ये किए थे आपके श्रीपाद अमृत डांगे ने किया था, ठीक है। तो the socialist नामक समाचार पत्र का प्रकाशन श्रीपाद अमृत डांगे, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भै भैंसा सिंगी नामक जाति किस राज्य में पाई जाती है? तो ये जो राज्य है आपका नागालैंड हो जाएगा। भैंसा सिंगी जो है नामक जाति जो है नागालैंड में पाई जाती है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका एच डी पी का पूरा नाम क्या है? तो एच डी के पूरा नाम है हाई डेंसिटी पॉलीइथाइलिन हो जाएगा। तो एच एच डी पी हो जाएगा हाई डेंसिटी पॉलीइथाइलिन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त कहाँ से हुआ? तो नर्मदा घाटी से हुआ है, यानी जो है आपका मानव का सबसे पहले जो साक्ष्य मिला है नर्मदा घाटी से मिला है। सर्वप्रथम प्राचीन अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ से मिला है? तो मेहरगढ़ से मिला है, याद रखना है। एग्रीकल्चर का भी यहाँ से मिला है और साथ में कल्चर्स का भी जो आपका जो एविडेंस है वो आपका मेहरगढ़ से मिला है। नेक्स्ट है, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो दमदमा से मिला है, याद रखना है। यानी तीन मानव कंकाल मिला है दमदमा से, एक ही एक ही एक ही कब्र से। गर्त आवास के साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो यह बुर्जहोम से मिला है। गर्त आवास का साक्ष्य मिला है बुर्जहोम से, और कुत्तों के साथ दफनाने का भी जो साक्ष्य मिला है बुर्जहोम से मिला है। नेक्स्ट है, मानव के साथ कुत्ते को कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? बुर्जहोम से मिलता है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है।
हाँ। ठीक है, जुते हुए खेत, खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कालीबंगा से मिला है, याद रखना है। जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है कालीबंगा से। अग्निकुंड का साक्ष्य कहाँ से मिला? कालीबंगा और लोथल से मिला है। और युग्म समाधियों का प्रमाण कहाँ से मिला है? कालीबंगा और लोथल से मिला है। तो याद रखना है क्या कि जुते हुए खेत का जो साक्ष्य है कालीबंगा से मिला है। अग्निकुंड का साक्ष्य भी कालीबंगा और लोथल से मिला है। और युग्म समाधियाँ का मिला है कालीबंगा और लोथल से मिला है। तो ये है हमारा सेट नंबर वन कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में सेट नंबर टू के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, याद रखिए।